हलो फ्रेंड्स गूड इवनिंग नो नुवंबर 2022 के करेंट अफेर के सेशन एक बार फिर मैं हिमानशू आप सभी का मेरे चैनल पर वेलकम करता हूँ आईए नो नुवंबर 2022 के डेली करेंट अफेर के सेशन की शुरुआत करते हैं पहला कोशन देखें किसे फ्रांस दवारा शेवेलियर पुरसकार से समानित किया गया है तो ये हैं अरूना साइराम करनाटक की प्रसिध गायक संगितकार मानवताबादी और वक्ता अरूना साइराम को फ्रांस सरकार के सर्वोच सम्मान शेवेलियर पुरसकार से समानित किया अगला कोश्चन देखिए विश्यव सुनामी जागरुकता दिवस कब मनाया गया तो हर साल 5 नुवंबर को दुनिया भर में विश्यव सुनामी जागरुकता दिवस मनाया जाता है इस दिवस को मनाने का परमु खुदेश्य भविषय में आने वाली आपदाओं को लेकर अगला कोशन देखिए थर्ड कोशन किस राज्य में लखपती दीदी मेले का शुभारम किया गया है तो ये राज्य है उत्राकंड मुख्यमंत्री पुशकर सिंधामी ने कहा कि इस योजना के तहट वर्ष दो हजार पच्चीस तक एक पॉइंट पच्चीस लगबग सवा ला किस फिंटेक कंपनी ने छोटे कारियोबारियों के लिए डिजिटल चालूँ खाता लॉंच किया तो ये है चेकबुक चेकबुक छोटे व्यवसाय के मालिक जैसे किर्याना कोस्मेटिक उप भोकताओं का तुरंत खाता खोलने के लिए यह पहल लेकर आ जाया है कंपनी के भारत में करीब 63 मिलियन से अधिक लोग छोटे व्यवसायों के लिए काम कर रहे हैं जिनके लिए चेकबुक ने यह अनोकी सुगिदा जारी की अगला कोशन देखिए विशव की सबसे सस्ती वी निर्मान लागत वाले देशों की सूची में भारत किस स्थान पर रहा तो आ वी निर्मान लागत वाले देशों की सूची में चीन और वियत नाम को पीछे छोड़ा है रिपोर्ट के नुसार 100 के पैमाने पर भारत ने सस्ते वी निर्मान लागत के मामले में शाथ प्रतिशत स्कोर किया है अगला कोशन देखिए किसके उपनियास कार को एंजू थाच शकेरल सरकार ने प्रतिश्थित एंजू थाचल पुरसकार के लिए मल्यालम भाशा और साहीत्या में उनके योगदान के लिए उन्हें इस पुरसकार से नवाजाए उनकी प्रसिद रचनाओं में पांडव पूरम, कैमू द्रकल, आद्या, लंगल, किरातम, अरामाथे शा अदानी निउडिस्टिजीज ने गुजरात राजयमि भारत का सबसे बड़ा पवन ट्रबाइन स्थापित किया है, यह पवन ट्रबाईन गुजरात की स्टेच्च्य ओफ यूनिटि से भी उंचा बनाया गया है, इस 200 में लंबे पवन ट्रबाइन की बिजली उत्पादन चमता 5.2 मेगावार्ट है और यह लगबग 4,000 घरों को असानी से बिजली उपलब्द करा सकता है याद रखेगा अडानी इंडस्टीज ने गुजरात के अंदर पवन टरबाइन स्थापित किया है पैंक ओफ बडोदा ने किस नाम से नई योजना लॉंच की है तो पैंक ओफ बडोदा ने योजना लॉंच की है ये हैं बडोदा तिरंगा पलस जमा योजना इसके अंदर गरहाकों को जो कोलेबल और नोन कोलेबल गरहाक हैं उनकी इंटरस्ट रेट से कुछ परसेंट जादा पर सेविंग्स को रखने पर प्याज मिलेगा अगला कोशन देखिए नमसीबल बॉंड जाली किया था तो फर्स्ट था पुने 2017 में और आप बना है वडोदरा 2022 में और इसके दवारा इस बॉंड के दवारा 100 करोड रुपे जो जुटाए जाएंगे उसका इस्तिमाल वडोदरा के बुनियादी धांचे में विकास के तोर पर किया जाएगा इयर्स के केवी कामत अगले पांच सालों के लिए इस पर पर कारेर रत रहेंगे 11th question देखे बाइजूज ने किसे education for all पहल का global ambassador न्यूट किया है तो ये है लियोनल मैसी लियोनल मैसी एक star football player है जिनको brand ambassador बनाया गया है global brand ambassador बाइजूज के लिए अगला question देखे किस राज्ये ने स्कूली शातरों के लिए प्रतिरिन 10 मिनट का योग अनिवारे किया है तो ये राज्ये है करनाटक करनाटक के प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा मंत्री बी सी नागेश ने राज्य के हर स्कूल ली छातरों के लिए प्रति दिन दस मिनट का योग कमपल्सरी किया है उनके अनुसार हर दिन स्कूल में दस मिनट योग की मदद से बच्चों की सहन शक्ती एकागरता और स्वास्ते में सुधार शारिरिक व्यमानसिक तनाव को सुचारो रूप से सुद्रड बनाया जा सकता है अगला कोशन देखें किस राज्य ने एक लाग छातरों को फुटबॉल प्रक्षिक्षन देने का निन्ने लिया तो ये राज्य है केरला केरल राज्य ने एक लाग छातरों को फुटबॉल प्रक्षिक्षन देने का निन्ने लिया है हाल ही में केरल राज्य ने में 20 नवंबर को फुटबॉल का वर्ल्ड कप शुरू होने वाला है केरल के वरतमान मुठ्यमंतरी कौन है पिनराई विजियन अगला गोशन देखते है जेराड पिक ने किस खेल से सन्यास लेने की घोशना की है तो ये खेल है फुटबॉल स्पेन के स्टार डिफेंडर और स्पैनिश कलब बारसी लोना के लिए खेलने वाले जेराड पिक ने सन्यास का एलान किया है स्पेन के खिलाडी है ये और इन्होंने फुटबॉल से ही इन्होंने अपना सन्यास लेने की घोशना की है अगला कुशन देखे किस कमपनी ने 24 मा विश्व संचार प्रुसकार क्लावड नेटिव अवार्ड जीता तो ये कमपनी है जियो लंदन में आयोजीत वर्ल्ड कम्यूनिकेशन अवार्ड के 24 एडिशन में जियो प्लेटफोर्म कमपनी को क्लावड नेटिव अवार्ड से समानित किया जियो को ये जो समान दिया गया है उसके 5G और 4G नेटवर्क सोलुशन के लिए दिया गया है याद रखेगा जियो कमपनी के फाउंडर है मुकेश अंबानी और इसकी स्थापना की गई थी 2007 में इसका मुख्यालय है महराष्टा में एगला कोशन देखें किस राज्ये ने ई उपहार पोर्टल और CM डैशबूर्ड लॉंच किया तो ये है हरियाना हरियाना राज्ये के मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर ने परदेश के सभी विभागों की विकास युजनाओं को दर्शाने के उदेश्ये से इ उपहार पोर्टल और CM डैशबूर्ड लॉंच किया है अगला कोशन देखें नीवा बुपा ने बैंक इंचोरेंस के लिए किस बैंक के साथ समझोता किया तो ये बैंक है IDFC फर्स्ट बैंक नेक्स कोशन देखें चोदवी विधान सबा के लिए भारत के प्रथम मदाता कौन है जिनोंने मतदान किया टो ये हैं शाम सरन नेगी जी चौद्वी विधानसबा के लिए भारत के प्रथम मंदाता शाम सरन नेगी ने मतदान किया शाम सरन नेगी ने बैलेट पेपर की मदद से अपना वोट दिया उन्होंने बुद्धवार को चोंटिस्वी बार अपना मतदान दिया अजाद भारत के पहले चुनाव के समय में किन्नोर के मुरंग स्कूल में बतोर अध्यापक की कारेरत थे अगला कोशन देखे कौन सा केंदरिय मंतराले पोशक तत्व अधारित सबसीडी योजना से जुड़ा है NBS तो ये मंतराले है Ministry of Chemical and Fertilizers सरकार ने 2022-23 की दूसरी छे माही के लिए Phosphatic and Potash P&K उर्वरकों के लिए 51,875 करोर रुपए के सबसीडी को मंजूरी दी है ये है योजना रसायन और उर्वरक मंतराले दोबारा कार्यानमित की जाती है अगला कोशन देखे इस सेशन का आखरी कोशन है तीन वर्षों में चीन का दोड़ा करने वाले G7 निता कौन बने तो ये है ओलाफ स्कोल्ज जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्ज चीन की यात्रा पर है वह लगबग तीन वर्षों में ग्रुप ओफ सेवन G7 में चीन से उतरने वाले पहले निता बन गए है आपको आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज कॉमन शेक्षन में कॉमन करके बताईए इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुल नह भूले कल फिर एक बार आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए गॉन आइट थैंक यू थैंक यू वर्मच थैंक यू गैस थैंक यू वर्मच